दॉक्टर बदंत ग्यानगत्र महाथेरा द्वारा क्रत या लिखित या वदेन या वदित या विदित जीता टीम 22 में जो धमपद के वीडियोज बनते हैं उनमें टाइटल में लिखा होता है भंव बंतु वदेन धमपद जीता इस पर बहुत सारी लोग टीका टिप्टी की राजेश चंद्राजी एक जाने माने धम पिचारक हैं जो लखन उसे हैं उन्होंने फेस्बुक की उस टीका टिप्टी में लिखा ये है आपने धमपद गीता क्यों कर दिया धमपद परियाप्त है यद्दपी गीता का अर्थ भी गेपद होता है तथा भी यह अतिरिक्त लग रहा है वो कहते हैं कि गीता का मतलब होता है गेपद और धमपद के सारे पद गेपद हैं यानि गाये जाते हैं फिर भी गीता लिखने की कोई आउशक्ता ठी नहीं ऐसा उन्होंने अपना अभी प्राय दिया है दरसल दिल्ली के अंदर डॉक्टर भदंत ग्यान रत्न महा थिराजी एक जाने माने भिकू रहे हैं अब तो नहीं हैं हम उनके सिस्ट से रहे हैं क्योंकि दिल्ली में अगितर कारेकरम में हम उनके साथ आते जाते रहे हैं उन्होंने जो अपनी डॉक्टर एट है जो पाली भासा में की है जो गुद्ध की भासा में और गुद्ध की जितने भी साहित्त है उसके तहत की है उस स्रीलंका से की है तो एक वार जिक्र ऐसे ही उन्होंने किया और हमने सुना उन्होंने कहा कि ये जो जितना भी धंपद है या धंपद के लाबा जो और भंदमान बुद्ध ने और विक्को ने जो इखटा किया है ये सब गीतो और गीता है हमने पूछा गीतो और गीता कैसे है तो उन्होंने कहा कि पाली के अंदर जैसे एक बुद्ध होता है तो उसको बुद्धो बोलते है और अगर बहुत सारे बुद्धों की बात करते हैं तो बुद्धा बोलते है तो ऐसे ही पाली के अंदर अगर एक गीत होता है तो उसको गीतो बोलते है और बहुत सारे गीतों का अगर संगर होता है तो उसको गीता बोलते है और इस हिसाब से दुनिया की कोई भी किताब जिसमें बहुत सारे गीत लिखे हो उसको गीता कह सकते है अब गीता बहुत सारी होती है जैसे जो संस्क्रत भासा है यानि संस्काइद भासा है दुनिया में हजार हो है जैसे उर्दू भी संस्काइद भासा है क्योंकि उसका संस्का हुआ है उसको बदला गया है ऐसे ही जो हिंदी है हिंदी भी संस्काइद भासा है इसको संसकत कह सकते हैं क्योंकि इसके अंदर पाली 80% पाली है और 20% इसके अंदर फार्सी के इंगलिस के संसकाइद भासा के बहार की जो भासा हैं उनके सद्ध मिले हुए हैं इसलिए ये संसकाइद भासा है हिंदी भी और में भासा पाली है यानि पुरानी मगदी, या कौसवी, या सोकी, या धमगी भासा, या पुतिगी भासा, पूरे भारत में वही चलती है, वही बुली जाती है, अब इसका नाम संस्काइट भासा का नाम हिंदी है, तो हुन्होंने कहा कि कोई भी अगर आप मालो किसी किताब में चार गाने तो यह दॉब्त ग्यानत्र महाथेरा दौरा क्रत य क्रत या लिखित या वदेन और वदृत या विदित जीता ऐसा बोला जा सकता है इसलिए इसको धंपद को हमें ऐसा बोलना ताहिए भंग वंतु मने धंपद इन धंपद बीदा गंग-वंतु मतलब जैसे अधन्वां बं आथने भग रासो, भग जो राग है, जो देष है और जो मॉमाया है, उसको भग्ण किया है तो उसमें उनको भंगवान बहותते हैं, यानि भंग करने वाले भंगवतू और वदेन का मतलब है कि उनको नाम से जाना जाता है. आप चाहें तो भन्वबंतु वदेन धंपद गीता कर सकते हैं इससे पूरा समझ में आता है कि भन्वान बुद्ध ने ये धंपद के हैं जो गीत के रूप में लिखे गए हैं गर्द के रूप में नहीं है अगे आने वाले समय में बहुत सारी किताबों को धंबत की या जो भवान बुद्ध का साहते उसको लोग गीतो या गीता कहेंगे क्योंकि ओरिजिनल फॉर्म यही है धन्यवाद तंगं सरेन गच्छामी कुठी यंपी बुद्धन सर्णं गच्छामी कुठी यंपी दममर्सेनं गच्छामी झाल झाल